अभी रिसेंटली टाटा हैरियर फेसलिफ 2023 लॉंच हुई है जिसके अंदर हमको काफी कूल अमेजिंग फीचर्स मिलते हैं और काफी लंबी वेरियंट लिस्ट मिलती है चीज जो इसके अंदर सबसे बढ़िया है वो है इसकी स्पोर्टी लुक भी फिलाल लॉंच के साथ-सा चाइल्ड और अडल्ड दोनों के अंदर आई देखो मानना तो पड़ेगा टाटा और बिल्ड वाल्टी कभी दूर नहीं रह सकते हैं यह वाली वीडियो बनाने भी थोड़ा से लेट हो गया है थोड़ा नीख है बहुत ज्यादा लेट हो गया है थोड़ा समझने की कोशि अब बढ़ते हैं वीडियो में आगी तो भाई क्रेश टेस के साथ साथ हैरियर के सारे प्राइसी भी लीक हो चुके है अब इनके वेरियंट इतने है कि सफारी और हैरियर को एक वीडियो में कवर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा इसलिए यह वाली वीडियो डेडिकेट जो कुछ में वेरियंट से वह आपकी स्क्रीन के सामने आरे होगे वैसे तो वेरियंट भी इसमें काफी सारे है टोटल 25 वेरियंट इस अकेली गाडि के यह यह निए टाटा हैरियर के हमको देखने के लिए मिलते हैं और ऐसा मेरे ख्याल में तो पहली बार ही हुआ है कि अपनी ने डार्क एडिशन में लांच के टाइम में लांच कर दिया है उसे पहला वेरियंट है स्मार्ट वेरियंट जिसकी कीमत है 15,50,000 रुपे उसरा वेरियंट है प्योर वेरियंट जिसकी कीमत है 17,000 रुपे तीसरा वेरियंट है प्योर प्लस जिसकी कीमत है 18,70,000 रु और add करके इसके अंदर हमको मिलता है adventure वाला variant के बाद जो upgrade होता है वो होता है सीधा 1,40,000 रुपे extra दाल के जो की adventure प्लस A variant बाद आता है अपना fearless variant जयो की आता है 23,00,000 रुपे का variants मेरे को थोड़ा सा main main लगे मैंने वो address करें इस वीडियो में अगर 25 के 25 variant अगर explain करने बैठेंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और pouring भी बाकी में एक link आपको description में दे दूँआ जगार आपको detailed में देखने है इसके variants तो वहां से आप देख सकते हैं यह कुछते इसकी variant wise price list आपको एकाड़ी कैसी लगी मेरे को comment करके जरूर बताना वीडियो में हमने cover करा Tata Harrier facelift 2023 को जिसमें हमने cover करा उसका crash test उसकी pricing variant wise अगर आपको इसका best value for money variant खरीदना है और देखना है कि कौन सा variant इसका best value for money है तो मेरो कमेंट में जरूर बताना मिलते हैं जी कीजी बड़े ऐसे वीडियो में तब तक के लिए stay awesome stay safe बाई